आज के तादा मोसम समाचारों के अपडेट में बात करेंगे संपूर्ण भारत वर्ष के अगले जोबी से 18 गंटों के मोसम भी भागे समाचारों की आज बात करते हैं आज के पहले अपडेट की तो दिली यूपी राजस्थान उत्राखन साहित देश के काई राजों में आज बारिश की आसंगा अलट हुआ है सारी पूरे देश में मौसम में इस वक्ते आपर उत्राव चराव देखने को मिल रहा है वाई भाते मौसम भीभाग ने अपने ताजा अपडेट में कहा है कि देश में पार फिर से एक नया पक्सिम विक्सुम संग्रेव गया है जिसके वज़े से देश के कई राजों में आं सबस्के भी आपट मौसम में भी दिल्नी और जह्ता जो मौसम है यहाँ बhydratने के आसार है वह दो दिनों तक दिल्ली में यहाँ पर वादल रहेंगे उल्हां कोच इलाकों में पारिज होसकती है वह मुसम तक भाकिस्थान के उपर एक चक्रवाथ जो पाकिसान इसके उपर तमिलाडू में भी जोरदार भारिस के आसार है वही मक्सीमी विक्सोब की वज़े से देश के कई लाखों में मौसम में परिवतन संभव है आज से लेकर अगले तीन चार दिनों तक हर्याना पंजाब रादस्तान यूपी पश्यमगान में जोरदार भारिस हो सकती है यानि मौसम विबाग ने या पर अलट जारी का दिया है और प्लिक यहां पर अनुद रहे कं दूब तक मानना है कि आज पार दृफ नहीं मतलब ताफमान भी कुछ लाकों में या पर बढ़ेगा वही जमा जम बारिष की पूरी संभावनायां पर है इन राजों में वहीं सकाइमेड वैदर की रिपोर्ट के रिफ्ट बात करें तो इसकाइमेड वैदर के मताबिक आज से लेकर आगे तिंचार दिनों तक पंजाब ह प्रश्मी यूपी में जोदार यहां पर बारिष के आसार है वहीं इन राकों में जोदार डंग से बरसातियां पर हो सकती है तेज बारिष हो सकती इसलिए यहां पर मौसम बिभागने अलट जारी का दिया है जबकि सिक्की मसं मैंगाले अर्णाचरपरदेश और नागाले के रल कानाटक और तरुड़ू पे जोड़ार बारिस के आफार हैं इसके लाबा यूप और बिहार और जहर कंची राज़ों के जीटेशं वाप चयाता है रहाником में थाना कि है सकती है के हों चारतान ने यहां पर तेज हवाय के सार बारिस के यहां पर पर चेतावनी जारी की है राजस्तान अहरेना के कुछिलाकों में भी यहां पर तेच हवा के साथ बारिस हो सकती है अब बात करते हैं राजस्तान राजे के मौसम समाचारों की तो राजस्तान में आज और कल कुछिलाकों में आती और बारिस के हैं आसार राजस्तान में पिछ जो नईया पक्सी विक्सूभ है भूसकरी होगा इसके फर्वाव के कारण वायू मंदल की निचने स्थर में राजे के उपर एक एक बार पूने आपर प्रिसंचन तंतर बनेगा तता अरब सागर की खाड़ी से आने वाली नमहवाव से 6 और 7 माई को एक मार फिर आन्दी और बारिस की गतिविद्या राजस्तान में बढ़े गया आज और कल में फिर बारिस की जो गतिविद्या है वो बढ़ने के आसारिया पर जताए गए हैं वह मुस्तन विबार्ग ने कहा है कि 6 और 7 माई आज और कल राजस्तान के अजमेर अलवर भरतपूर बिलवाडा दोसा और धूलपूर जेपूर जुनुनुनु करोली सिकेव सवाई मादपूर और परताब गड़ टौक पिशिमी राजस्तान के बिकानीर और जुरू जेसल जनके साथ तक देज आंधी चनल के आफार यहां पर जिदाए गए वही राजस्तान के पिलालतों यहां पर रास्तान के अंदर कल कई अलाकों में पूरू तर्फ दिग्री रहा है ताप मान को टारीस और जूरू में 40 दिग्री के उपर ताप मान रहा है इसके लावाश चि नचाथ दिली में करो में परकव जारी है विच्छे काईट्रों से लोग घर्मी से और उम्रस की माच जिल रहे हैं असे में मौस्टल बिभाग से अची कबर यहां पर आ नहीं है मौस्टल बिभाग ने कहा है कि आने वाले एक दू तू दिनों में कर अदर को रहत मिल सकती ह इसे पहले रातानी में अधिक्तम तापमान सामने से तेन दिगरी दिक रिकोर्ड किया गया है वही दिली के जातार इलागों में सुबे से तेज यहां पर चमकिला सुरज निकल रहा है वही दिन चलने के साथ ही दूपी तेज होई है हाला कि दिल के समय हलके बादल किया वजाई भी यहां पर लगी रही है इस बीच सरपरदज गंच छेतर के कुछ जगाओ पर हलके बादल नहीं पर दरज की गए है मुस्त विपार के मताबि सर्परदज गंच केंदर में दिन का ताफमा चालीस देसमलों एक डिग्री यहां पर दाज किया गया है इसके अलावा यहां पर नियुटम जो ताफमा ने 24 डिग्री का सबस रिकोर्ड किया गया है वही जो राजदारी दिली है वहां पर वाई- आपको बता दें कि सुनिये कि 50 के वायू गुलता को अच्छा माना जाता है वही 51-50 के वीचन जोνींद से लिकोंच को मत्यम पर माना जाता है थिल्डी में तिनी में फिलार्द यह है वही नाइसा है आप बात करते है च्यारखण रजी के मोसम समचारों कि तो च्यारखण म मुसम में बतलाव लगदा दर्दी का जा रहा है वही चार दीगे तक यहां पर टाप मारे जुगा है नौ माई तक यहां पर बारिस के आफ़ार है जारकंड राची की राज़तर नी राची सही ताजब़के लगों में एक बार फिर बारिस की समभावना बनी हुई है वे मुसम भाग के नुसार आज आसमान में यहापर बादल चाह रहेंगे तेरेवा के साथ बारिस भी हो सकती है मुसम भाग ने कहा है कि आगामी 9 माई तक मुसम का मिजाज इसी तरह यहाँ पर रहने के आसार है आगामी 10 माई से आसमान यहापर साब खूसकता है इस से पहले कल यहापर तो फिर बाद मुसम ने आपर करवट्टी आसमान में बादल चाहे हुए हवाय चलने लगी कुछ दिर बाद यहापर गरचमक के साथ बारिस हुए हुए मुसम भाग के आगडों के रुसार यहापर चाहटि की राजदानी राची के अंदर एक अव् बारिश हुई है वैदिक्तम और न्यूंतम तापमान चार डिग्री शेल्चेस निचे पहुच गया है इस दोरान सहर के कई अलागों में बिजली भी कटे रही इसे लोगों को काफी परिशानी का सामना करना पड़ावाई पिसे सब्सक्राइब करते हैं अब बात करते हैं बिहार राजे के मोसम समाचारों की तो बिहार में आज देजान्दी और बर्सपात किया है असार बिहार के अंदर लगातार मोसम का मिजाज यहां पर बदला हुआ है वही बातलों की आवाजाई के बीच ठंडी हवाओ से लोगों को यहाँ पर मोसम फिलाल यहाँ पर गर्मी से रहत लोगों मिली हुई है इसे में लोगों को मौसम के पर 37 तक रहने की जूरत है वही उतर पिहार के अतिकांस चेलों में आपर तेज बारिश की आसंका है खासकर पक्षिमी चंपारन, सीवान और सारन पूरी चंपारन, गुपाल गन, सीता मडी, मदुगन नी और मुझपर पूर तरभंगा और वैशाली और सीवहरी, चमस्टिपूर, किसंगत, सुपूल, मुधिपूर, सैरसा, अरररिया, और कुणे जिल में तेज बारिश हो शकती है वही अकसर, रोतांस, और बोजपूर, पपुआ, औरंगाबाद, चाहनाबाद, और अर्वल, पतना, गया, नालंदा, शेखपुरा, और बेगुसुराय, और लखी सराय, और नवादा, केमूर, और भागलपूर, बंका, और मुंगेर, और खगेडिया, और जुमई में हलक की बारिज के आसारियां पर चटाए गए है, वही मौसम विभाग का किना है कि उतरपदे से लेकर असम तक ट्रेपलाइन गुजने के कारण, पिहार समित हिमाले के त्रहेवाल लाकों में आधी चलने के साथ साथ पौहरे पढ़ रही है, वही पतना मौसम विभाग के बड़ी संक्या में लोगों की यहां पर पिछले साल यहां पर वर्चपात और बारिज के करण बड़ी संक्या में यहां पर लोगों की जान गई थी परश्पात के करण, अब बात करते हैं उत्राखंड राजे के मौसम समाचारों की तो उत्राखंड के तेरा जिलो में भार कर्द वाहीं ट्रापन करने के साथ यहां पर आशार्थ रही थे वही मौसम के कारण पहाड़ों में चिंता यहां पर हाला थे वह चिंता जनक हाला उट्पन हो रहे हैं वहीं मौसम विभागे उत्राखण के अधिकाद जिलुम में पर आज पुछ लागों में यलो ऑलट चारी किया था मगर बिगर्ते मौसम के कारण जिस्टेश परसे तराजी बन रही उनको देखते हुआ यलो अलट में परवतितिया पर कर दिया है वही मौसम भागने इसे यलो अलट को या पर और और जवे तब्सक्राण पर कर दिया है में मौसम भी भागने आज और आज और कल उचे लाकों में प्रवस्ति जिलों में मेदाने लाकों में बारिस के आफार है इसको देखते भी मौसम भी भागने आज उत्रा खड़के